नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग दो का तेरहवां पाठ एक तिनका पढ़ाऊंगी। ये बच्चों एक कविता है। कविता किसमें आती है? काव्य में आती है। कविता और दोहे हिंदी की काव्य विधा में आते हैं। हिंदी की कितनी विधा होती है? दो, गद्य विधा और काव्य विधा। गद्य विधा में क्या क्या आता है? कहानी, नाटक, एकांकी, निबंध, संस्मरण, ये सब चीज़ें किसमें आती हैं? गद्य में। और कविता, दोहे आदि किसमें आते हैं? काव्य विधा में। तो ये क्या है? एक तिनका एक कविता है और इसके लेखक कौन है? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। इसमें कवि ने एक तिनके के बारे में बताया है कि एक छोटा सा तिनका भी मनुष्य के घमंड को तोड़ देता है, तो हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। तो आइए पढ़ते हैं इस कविता को और उससे एक अच्छी सीख लेते हैं। मैं घमंडों में भरा ऐंठा हुआ, एक दिन जब था मुंडेरे पर खड़ा, आ अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आंख में मेरी पड़ा। तो इसमें लेखक है ना, क्या नाम है उनका? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो वो कह रहे हैं कि हरिऔध जी कह रहे हैं कि मैं घमंड से भरा हुआ, ऐंठा हुआ, बहुत ज़्यादा घमंड से भरा हुआ, एक दिन जब मैं अपने मुंडेर पर खड़ा था, छत की मुंडेर पर खड़ा हुआ था, तो अचानक कि मैं तो बहुत बड़ा हूँ, मैं तो मतलब मुझे बहुत घमंड था, कि तभी क्या होता है, अचानक दूर से उड़ता हुआ एक तिनका आकर मेरी आंख में गिर जाता है। जब वो हरिऔध जी अपनी छत की मुंडेर पर घमंड से भरे हुए खड़े थे, तभी अचानक से दूर से एक तिनका उड़ता हुआ आकर उनकी आंख में पड़ जाता है। तो फिर क्या होता है, देखिए, मैं झिझक उठा हुआ बेचैन सा, लाल होकर आंख भी दुखने लगी, मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पाँव भगी। जैसे ही मेरी आंख में, तो इसका हमें भावार्थ कैसे लिखेंगे, जैसे ही उनकी आंख में तिनका गिरता है तो उसके बाद उनकी क्या स्थिति होती है उसके बारे में इस पैराग्राफ में बताया गया है। तो उनके आंख में जैसे ही तिनका गिरता है तो वो झिझक उठते हैं, एकदम बबक जाते हैं, घबरा जाते हैं और हुआ बेचैन सा और व्याकुल से हो जाते हैं।
और उनकी आँख भी लाल होकर दुखने लगती है। जब हमारी आँख में कुछ गिरता है तो उसमें से पानी आता है, आँख लाल हो जाती है और दर्द होता है ना तो उनकी आँख भी लाल होकर दुखने लगी। मूठ देने लोग कपड़े की लगे, ऐंठ बेचारी दबे पाँव भगी। देखो तो फिर क्या हुआ, जैसे आपके कभी आँख में कुछ गिरता है तो सब लोग क्या करते हैं, कपड़े का ऐसे मूठ सी बनाकर और फूंक मारकर उसे गरम गरम सिकाई करते हैं, जिससे क्या होता है, तिनका आदि बाहर निकल जाता है। तो ये देखो, ये सब भी कपड़े की मूठ बनाकर और उसकी आँख में फूंक मारकर लगाने लगे और जो उनकी ऐंठ थी, जो उनका घमंड था, वो दबे पाँव भाग गई, क्योंकि वो इतने सोच रहे थे कि मैं तो इतना बड़ा हूँ, लेकिन एक तिनके, छोटे से तिनके ने भी उनको बेचैन कर दिया और वे तिनके से व्याकुल हो गए थे। जब किसी ढब से निकल तिनका गया, तब समझने यो मुझे ताने दिए। ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। जब किसी प्रकार ढब से यानी आँख से वो जो तिनका था वो निकल गया, तो उसके बाद की स्थिति के बारे में इस पैराग्राफ में बताया गया है कि जब किसी प्रकार आँख के ढब से वो तिनका निकल गया, तब समझने, तब यानी तब उसके बाद समझने यानी बुद्धि ने, मेरी अकल ने मुझको ताने दिए, मुझे समझाया। तो जब उनकी आँख से तिनका निकल गया ना, तब उनकी बुद्धि में आया, उनकी समझ ने उनको समझाया, उनकी अक्ल ने समझाया ताने देकर कि ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, तू किस लिए इतना ऐंठ रहा था, किस लिए तेरा तू इतना घमंड कर रहा था कि मैं तो इतना बड़ा हूँ और एक तिनका है बहुत तेरे लिए, लेकिन जो तेरा घमंड है उस उसके लिए एक तिनका ही काफ़ी है। इतने बड़े शरीर में एक तिनके से ही सारा घमंड उनका चूर चूर हो गया। तो इसमें उन्होंने अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी ने एक तिनके के बारे में बताया है कि मनुष्य को कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, चाहे वह कितना ही बड़ा हो जाए, कितना ही धनवान हो जाए, तो उसके लिए एक छोटा सा तिनका भी उसके घमंड को चूर चूर कर सकता है। तो हमें कभी भी क्या नहीं करना चाहिए, घमंड। इसके बारे में ही इन्होंने इस कविता में हमें बताया है और हमें इस कविता से यही सीख लेनी चाहिए कि हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। एक तिनका भी हमारे घमंड को चूर चूर कर सकता है। तो बच्चों, ये कविता आपको समझ में आ गई होगी। इसी के साथ, इस सीख के साथ ये कविता यहीं पर समाप्त होती है कि हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। धन्यवाद।